नमस्कार, आप देख रहे हैं Digiana News की Khas Mulaqat और ये Khas Mulaqat है Madhya Pradesh Congress के कद्दावर नेता पूर्व मंत्री Sajjan Singh Verma से। Sajjan Singh Verma अपने बेबाक बयानों के लिए और अपने बिंदास अंदाज के लिए जाने जाते हैं। जो बोलते हैं दिल से बोलते हैं, खुलकर बोलते हैं। अनेक बार उनके बयान विवादास्पद हो चुके हैं और जब उनकी बयानबाजी चलती है तो वो ये नहीं देखते हैं कि निशाने पर कौन है, भाजपा है या Congress है। खरी खरी कहने की और दिल खोलकर सुनाने की उनकी आदत है। कई बार कई विभागों के मंत्री रहे हैं, कमलनाथ जी के बहुत नज़दीकी हैं, केंद्र की राजनीति कर चुके हैं, सांसद रहे हैं, अखिल भारतीय Congress कमेटी के सचिव रह चुके हैं, गुजरात के प्रभारी रह चुके हैं। अनेक पोर्टफोलियो संभालते हुए उन्होंने Congress को मालवा में और पूरे Madhya Pradesh में मजबूती प्रदान की है। सोनकच्छ से अनेक बार विधायक रहे हैं। हालांकि ये दीगर बात है कि इस बार वे एक बहुत ही नवागत उम्मीदवार से सोनकच्छ में हार गए, लेकिन सज्जन वर्मा अपने अंदाज, अपनी स्टाइल और अपने बेबाक तौर तरीकों के लिए जाने जाते हैं। सज्जन भाई, आपका स्वागत है।
जी धन्यवाद प्रतीक भाई।
बहुत दिनों बाद चूंकि आप हमारे साथ स्टूडियो में बैठ रहे हैं, इसलिए थोड़ी सी पुरानी बात मैं आपसे करूंगा और उसका राजदार पूरे भारत में अगर कोई है तो वो आप हैं।
जी जी बिल्कुल। जी।
मामला कमलनाथ जी का है। बहुत चर्चा हुई कि वो Congress में जा रहे हैं और उन्होंने Congress का लोगो हटा लिया अपने सोशल साइट से, आपने भी हटा लिया और आपने कहा कि मेरा नेता जहां जाएगा मैं वहां जाऊंगा। मैं उसकी इनर स्टोरी, अंदर की कहानी आपसे जानना चाहता हूं कि उस दौरान मसला क्या था, माजरा क्या था, और आप तो हमेशा दिल से और सही सही बोलने वाले नेता हैं।
हम्म, हम्म। हाँ हाँ। देखिए, उस समय मुझे कहने में संकोच नहीं है, कमलनाथ जैसा कद्दावर नेता जिसे Congress ने खूब दिया है, खूब नहीं बहुत दिया है, और कमलनाथ ने भी Congress को हमेशा मजबूती देने का काम किया है। कुछ ऐसा वातावरण कुछ बीजेपी के नेता और कुछ पत्रकारों ने मिलके, कुछ पत्रकारों ने मिलके ऐसा वातावरण बना दिया कि कमलनाथ जी बीजेपी ज्वाइन करने जा रहे हैं। टाइमिंग ऐसी हुई कि कमलनाथ ने छिंदवाड़ा का एक कार्यक्रम निरस्त किया क्योंकि उनकी संस्था की बैठक दिल्ली में इम्पोर्टेंट थी। वो गए तो लोगों ने और पत्रकारों ने कह दिया कि लोग कार्यक्रम छोड़ के गए हैं, मतलब जाना तय हो गया। अब एक बात बताइए, इतने बड़े कद का नेता जो मुख्यमंत्री रहा हो, चार चार बार पांच पांच बार केंद्रीय मंत्री रहा हो, और जिसका भारत के उद्योग जगत में सारे उद्योगपतियों से भारत में नहीं विदेशों में भी बहुत ही पारिवारिक संबंध हो, इतने बड़े कद का नेता यदि बीजेपी में जाना चाहता तो कौन उसे रोक सकता है यार। ये सारी बातें कुछ पत्रकार हैं, खुलासा होगा बाद में, और कुछ भाजपा का नेताओं का एक ये षड्यंत्र था, इसलिए ये सारी कहानी।
नहीं, पर उन्होंने जो Congress का निशान हटाया, झंडा हटाया, अपने घर से हटाया, सोशल साइट से हटाया, वो क्या था?
अब इस बारे में तो बहुत ज़्यादा गहराई में ना मेरी उनसे कभी बात हुई, लेकिन जब ये एपिसोड चला था मैं दिल्ली पहुंच गया था।
और आपने ये भी कहा था कि जहाँ मेरा नेता है वहाँ मैं हूँ।
हाँ देखिए, डेफिनेटली यदि जिस नेता ने Congress ने कमलनाथ को वोट दिया है, मुझे Congress और कमलनाथ ने वोट दिया है, तो मैं यदि ईमानदार नेता हूँ, मेरी मातृ संस्था Congress है, लेकिन कमलनाथ के साथ मेरा नाम जुड़ा है, यदि वो जाएंगे तो मैंने कहा था कि मैं उनके साथ जाऊंगा, क्योंकि मैं दोगला नेता नहीं हूँ कि अपना नेता कष्ट में है तो अपन मज़े मार रहे हैं। तो ये उस समय की परिस्थितियाँ ऐसी बन गई थी, तभी मुझे जाना पड़ा था दिल्ली। और जब मैंने
फिर आपकी दोनों की कुछ बात हुई, वो क्या बात हुई?
नहीं, मैं दिल्ली पहुंचा तब मैंने वहाँ किसी की एंट्री नहीं थी उस समय, और उनका घर छावनी बना हुआ था। इतने पत्रकार मैंने अपने जीवन में नहीं देखे, उनके घर के चारों तरफ बड़ी बड़ी गाड़ियाँ, मीडिया। तो मैं जब गया, मेरी बात हुई, तो उनकी टेबल पे लोग उनतीस लोकसभा का नक्शा रखा हुआ था। तो मैंने कहा कि ये इस तरह की वो चल रही है कंट्रोवर्सी, मैंने बाहर पत्रकारों को मैंने कहा है दो मिनट आप चल के बयान दो। मैंने बड़ी तलखी से उनसे कहा कि बयान देना जी, इतनी कंट्रोवर्सी हो रही है, हाहाकार मचा हुआ है लोगों में। बोले यार मैं तो ये उनतीस लोकसभा में किसको टिकट देना, क्या जातिगत समीकरण रहना उसमें लगाऊं। मैंने वो आप करते रहना, क्योंकि लोकसभा के चुनाव थे बाद में। मैंने आप चल के आपको पाँच मिनट बोलना चाहिए। बोले यार मैं क्यों बोलूँ, मैंने तो कभी किसी पत्रकार या बता दे कि मैंने कहा हो कि मैं बीजेपी में जा रहा हूँ, किसी से कहा हो, किसी बीजेपी के नेता से कहा हो, पत्रकार से, तो मैं बोलूँ। उन्होंने तू जाके बोल दे कि कमलनाथ Congress में और उनका बेटा छिंदवाड़ा से Congress से चुनाव लड़ेगा। इतनी भर बात हुई थी।
क्या वो सारे घटनाक्रम के बाद कमलनाथ जी की Congress में स्थिति कमज़ोर हुई, वो वाली बात नहीं रही जो पहले थी, जो जिस तरह से वो राहुल जी के नज़दीक थे, या Congress में इंदिरा गांधी ने कहा था कि कमलनाथ जी मेरे तीसरे बेटे हैं राजीव और संजय के बाद, लेकिन ये जो पूरा घटनाक्रम एपिसोड हुआ इसके बाद कमलनाथ जी का डाउनफॉल हुआ पार्टी के अंदर।
अब देखिए, आप भी समझते हैं कि घटनाओं का दुष्प्रभाव, यदि घटना अच्छी है तो उसका अच्छा प्रभाव पड़ता है। ये घटना दुष्प्रभाव छोड़ने वाली थी, तो कहीं ना कहीं डैमेज तो हुआ है हल्का सा पॉलिटिकल करियर, इसमें कोई शक नहीं।
लेकिन अब कहा जा रहा है कि कमलनाथ जी और राहुल गांधी की एक बड़ी नज़दीकी मुलाकात हुई है और ऐसा कहा जा रहा है कि कमलनाथ जी को बहुत बड़ी जिम्मेदारी मिलने वाली, वो जिम्मेदारी क्या होगी?
हाँ जी हाँ जी। देखिए, राहुल गांधी जी भी समझते हैं, सोनिया जी भी समझती हैं, मल्लिकार्जुन खड़गे भी समझते हैं कि कमलनाथ जी की उपयोगिता बहुत है Congress में। आज पार्टी चलाने के लिए फंड लगता है। मैंने कहा ना कि भारत के उद्योगपतियों के साथ साथ विश्व के तमाम बड़े उद्योगपतियों से कमलनाथ के पारिवारिक संबंध हैं। तो हमारी सरकारें दो एक राज्य में ही हैं अभी, दो तीन राज्य में, इसलिए आवश्यकता है कि
कर्नाटक में है, तेलंगाना में है, एक आध जगह पार्टनर हैं आप।
हाँ हाँ बस वो इसीलिए मैंने कहा तो नेशनल लेवल पे पार्टी को सरवाइव कराना कहीं ना कहीं पैसा लगता है, आर्थिक संसाधन लगते हैं और वो कमलनाथ ही जुटा सकते हैं। तो मैं समझता हूँ कि उनके लिए Congress के कोषाध्यक्ष से अच्छा पद दूसरा कोई नहीं हो सकता। तो इसमें मंथन चल रहा है।
जो अहमद पटेल के जाने से जो पोजीशन खाली हुई है, क्या उस पोजीशन के लिए कमलनाथ सबसे मुफीद व्यक्ति है, सबसे अनुकूल व्यक्ति है?
हाँ, बहुत ही उस पद के लिए बहुत ही मजबूत व्यक्ति यदि Congress में कोई है तो इस समय सिर्फ कमलनाथ है, जो उस पद पे बैठ के Congress की बिल्कुल उनके तमाम विपक्षी दल के नेताओं से भी संबंध है।
अहमद पटेल का रोल निभा सकते हैं।
कई दलों के मायावती हों, ममता बनर्जी हों, शरद पवार हों, चंद्रबाबू नायडू हों, अखिलेश, जितने आप ये कह लें कि इस समय जो विपक्ष में नेता हैं उनसे सबसे अच्छा कोऑर्डिनेशन यदि किसी का है तो कमलनाथ का है।
सज्जन भाई, आपने बहुत लंबी राजनीति खेली है और ख़ासतौर पे कमलनाथ जी के साथ बहुत लंबी राजनीति खेली है। मैं ये जानना चाहता हूँ कि जब विधानसभा के चुनाव हुए और एक समय में लग रहा था कि भाई Congress आ सकती है, लेकिन नहीं आ पाई, भारतीय जनता पार्टी जीत गई, अच्छे बहुमत से जीत गई और तुरंत ही बाद दो तीन महीने बाद लोकसभा के चुनाव होने थे, तो Congress आला कमान ने इंतज़ार ना करते हुए लोकसभा चुनाव के ठीक पहले जिस तरह से कमलनाथ जी को अध्यक्ष पद से हटाया, क्या वो उचित था?
देखिए, अब हर राजनीतिक दल का हाईकमान होता है और हाईकमान की आज्ञा मानना चाहिए, सर्वोपरि भी है।
सर्वोपरि है।
मेरी जो बात कमलनाथ जी से हुई, कमलनाथ जी ने मुझे खुद कहा कि जीतू पटवारी का नाम मैंने ही दिया है, मेरी हाईकमान से बैठक हो चुकी थी और किसको अध्यक्ष बनाए, जीतू पटवारी के नाम की सहमति मैंने ही दी, मैंने ही नाम प्रपोज किया था, इसलिए इसमें जो भी कंट्रोवर्सी आ रही है वो जीरो है, मैंने अपने मन से बनवाया।
नहीं नहीं, मैं ये सवाल नहीं कर रहा कि कमलनाथ जी को बिना विश्वास में लिया।
हम्म हम्म
मेरा सवाल ये है कि पूरे Madhya Pradesh के Congress जनों का ये मानना था, चाहे वो कमलनाथ जी खेमे के हों या दिग्विजय सिंह खेमे के हों या सुभाष यादव, अरुण यादव हो या राहुल सिंह के हों, ज़्यादातर कार्यकर्ताओं का ये कहना था कि कमलनाथ जी को विधानसभा चुनाव के तुरंत बाद हटाना ठीक नहीं है, लोकसभा तक रखना चाहिए था।
हम्म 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 हम्म। हाँ, वो वो प्रतीक भाई आपकी बात सही है कि वो टाइमिंग गलत हो गई, क्योंकि इतने नज़दीक चुनाव, उसको एक नया अध्यक्ष, वो भी लोकसभा के उनतीस लोकसभा का चुनाव, एक नया अध्यक्ष एक माला में नहीं पिरो सकता था। इसके लिए तो कद्दावर नेता कमलनाथ, दिग्विजय सिंह जैसे लोगों की आवश्यकता थी, तो वो टाइमिंग गलत हो गया। लोकसभा चुनाव तीन महीने बाद थे, उसके बाद परिवर्तन, खैर परिवर्तन तो होना था, पर उसके बाद करते तो शायद परिणामों में कुछ और ठीक स्थिति बनती Congress के लिए।
अब कैसी Congress चल रही है Madhya Pradesh में?
नहीं, Congress तो देखिए ठीक चल रही, जीतू पटवारी एनर्जेटिक है, यंग है और कैलिबर है, काम करने का मादा है। Congress चल रही है और हम सीनियर लोग नहीं है, ऐसा नहीं, नहीं नहीं, हम लोग सीनियर लोग मदद कर रहे हैं।
चल रही है या रेंग रही है, धक रहा है?
देखिए, जीतू ने यूथ Congress चलाई है तो पूरे प्रदेश में उसके साथी हर ज़िले में हैं। दूसरी बार यूथ Congress में कुणाल चौधरी बना, उसका छोटा भाई, तो दो दो बार यूथ Congress प्रदेश की चलाई, तो टीम तो जमी हुई है। अब ये है कि थोड़ी स्वीकारोक्ति कम हो सकती है सीनियर लोगों में, लेकिन जब कार्यशैली मजबूत होगी जीतू भाई की तो एक्सेप्टेंस बढ़ जाएगा और सीनियर लोग भी मदद करेंगे।
नहीं, पर Congress के कार्यकर्ता, Congress के बड़े नेता कह रहे हैं कि Congress पार्टी की दुर्दशा हो गई, इतने सारे लोग Congress छोड़ के गए हैं जीतू पटवारी के कार्यकाल में, उतने तो कभी नहीं गए, भगदड़ सी मच गई।
ये बात बिल्कुल, ये बात प्रतीक भाई आपकी सही है कि वो जो एक पीरियड था वास्तव में इतने सारे लोग भगदड़ मचा के गए हैं, वो ब्लेम जीतू पटवारी पे आ गया।
रोकने की कोशिश नहीं की, लोग कहते हैं उन्होंने,
देखिए प्रतीक भाई, जाने वाले को कौन रोक सकता है? जिसने मानसिकता बना ली, लाभ शुभ मुझे जाना ही है, तो उसे कौन रोक सकता है? पर ये सही है कि जीतू भाई के बनने के बाद एकदम पलायन भयानकतम बड़ा था। तमाम लाभ शुभ वाले लोग जिनका, हाँ समझ रहे हो आप, तो वो लोग गए थे धंधे पानी वाले और बिल्कुल आर्थिक अपराधी मान लो आप, तो वो ब्लेम
धंधे पानी थे जिनके। पर ये आर्थिक अपराधी इतने साल से आपकी पार्टी में जमे हुए थे, आपने कभी उनको आर्थिक अपराधी तब नहीं कहा।
<laughs> नहीं, हमने आर्थिक अपराध नहीं करने दिया, तब तो उधर भागे। तो दिक्कत यही आई कि जीतू भाई उस समय अकेले पड़ गए थे।
जैसे अजय चौरड़िया बाहर आए व्यापार उद्योग संगठन के, आज भी कहते हैं कि मैं कांग्रेसी हूँ, उन्होंने कोई पार्टी ज्वाइन नहीं करी, वो कहते हैं मैं निष्कासित कांग्रेसी हूँ।
हैं हाँ,
उन्होंने कहा कि बड़े अहंकारी हैं, बात नहीं सुनते, कार्यकर्ताओं से मिलते नहीं हैं, और पूरे प्रदेश का फीडबैक ये है कि जीतू किसी की सुनते नहीं है, अहंकार है, वो खुद को राहुल गांधी समझते हैं।
थोड़ा सा था, अब थोड़ा सा था, अब नहीं है।
ऐसा था, अब नहीं है।
अब जीतू को समझ में आ गया कि Congress तो Congress के ढंग से ही चलाना पड़ेगी, हाई कमान बन के Congress नहीं चला सकते। झुक के विनम्रता के साथ सहयोगी भावना से काम सामने वाले से लो, आदेशात्मक नहीं चलेगा। वो बात उनके समझ में आ गई है। मैंने भी टिप्स दी उनको कि जब कोई सीनियर लीडर
अभी तो लोग कहते हैं कि उनके राजनीतिक गुरु आप ही बने हुए हो,
<laughs> नहीं नहीं, मैं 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 गाइड करता हूँ, करना भी चाहिए, क्योंकि इस समय आवश्यकता है Congress को मजबूत करने की।
उस्ताद आप हो।
मैंने भी टिप्स दी एक दो बार, मैंने जीतू भाई जब कोई सीनियर बात कर रहा हो किसी टॉपिक पे, उसको पूरा सुनो, करना क्या है वो बात की बात है, लेकिन सुनो पूरा उसे, क्योंकि सीनियर नेता यदि कुछ बताता है तो उसके जीने जीवन का अनुभव है, ज़मीनी हकीकत से आपको रूबरू कराता है।
नरेंद्र नाहटा इसी शो में थे, वरिष्ठ कांग्रेसी नेता हैं, कई बार मंत्री रहे हैं आपके साथ।
हाँ रहे समझ।
नाहटा जी कह रहे थे कि साहब Congress में आमूल चूल परिवर्तन की ज़रूरत है और कोई सुनने वाला नहीं है, ना कार्यकर्ताओं की सुनने वाला कोई है, ना नेताओं की सुनने वाला है, और हम ये समझते हैं कि व्यक्ति बदल देंगे तो Congress बदल जाएगी, सिस्टम हम नहीं बदलना चाहते।
आमूल चूल परिवर्तन तो क्या होता है, सब शब्द रह गए आमूल चूल परिवर्तन। एक व्यक्ति जाता है, दूसरा आता है, उसका कार्यकाल पूरा होता है, वो जाता है और अपनी नई टीम, देखिए कोई भी अध्यक्ष बनेगा तो अपनी प्रतीक भाई नई टीम बनाते ही है, तो इसे परिवर्तन ही माना जाएगा ना।
पर ये तो टीम ही नहीं बना पा रहे, नौ महीना हो गया इनकी टीम ही नहीं बनी।
नहीं नहीं नहीं, मैं समझता हूँ कि एक आध सप्ताह में, आज मैं आपसे बात कर रहा हूँ, उसके एक सप्ताह के अंदर स्टेट बॉडी हमारी Madhya Pradesh कार्यकारिणी घोषित हो जाएगी।
अब आपसे अगर मैं दिग्विजय सिंह जी की बात ना करूं, आपका उनका बड़ा प्रेम है, हाँ आपके बड़े नेता हैं और वो समय समय पर आपके बयानों से प्रकट भी होता है कि आपके बड़े नेता हैं।
नहीं, मेरे तो बड़े नेता हैं भाई, बड़े भाई हैं
अभी उन्होंने कहा कि आ, मुसलमानों की और अनुसूचित जाति, चूँकि आप अनुसूचित जाति वर्ग से आते हैं, मुसलमानों और अनुसूचित जाति वर्ग की साक्षरता लगभग बराबर है, लेकिन सरकारी नौकरियों में अनुसूचित जाति और आदिवासियों को जो स्थान प्राप्त है वो मुसलमानों को प्राप्त नहीं है।
जी हाँ जी।
तो क्या Congress मुसलमानों के आरक्षण की वकालत कर रही है?
देखिए कभी कभी मेरे को बड़ा कष्ट होता है, तब मेरे मुंह से तलखी भरे शब्द निकलते हैं। मेरा ये कहना है कि जब किसी विषय का समय नहीं है, अनावश्यक किसी विषय को हम उठा के कंट्रोवर्सी क्रिएट करते हैं, तो वो अपने राजनीतिक दल के लिए बड़ी हानिकारक होता है, खुद के लिए भी होता है। मेरा मुसलमान भाई कभी उसने इस तरह की मांग नहीं की, अपने अपने काम में लगे हैं, अपने उससे संतुष्ट हैं। अनुसूचित जाति जनजाति के भाई संविधान प्रदत्त सुविधाओं से संतुष्ट है। अब हम ये समय नहीं है कि इस तरह के विषयों को उठाया जाए, उस पर बयानबाजी की जाए। अब हम बयानबाजी करते हैं तो आपसे दस गुना बयानबाजी बीजेपी आप पे हमला हो के करती है और वो एक विषय चर्चित हो जाता है जिससे नहीं होना चाहिए। कई बातें ढकी छुपी।
रामेश्वर शर्मा ने कहा कि दिग्विजय सिंह जी तो जिन्ना बनना चाहते हैं।
अब देखिए मैं कह रहा हूँ ना, आप असमय कोई बात करोगे तो बीजेपी आपसे ज़्यादा माहिर है। उनके पास जो बहुत सारे नेता बोलने की खाते हैं, रामेश्वर शर्मा भी उसमें एक है, तो अब वो उनके मन में तो जो आएगा, जो वो महसूस करते हैं बोलेंगे। पर मेरा तो सज्जन वर्मा से भी कहना है और दिग्विजय सिंह से भी और जीतू पटवारी से भी कि समय की अनुकूलता को हमको अब पहचानना पड़ेगा। जो विषय आवश्यक है उस पे ही चर्चा और बयान आना चाहिए। जब समय किसी बात की डिमांड नहीं कर रहा है।
Congress थोड़ा सा दो तीन चार कदम आगे बढ़ती है और फिर इस तरह के बयानों से दस कदम उसको पीछे जाना पड़ता है।
जी
आपको नहीं लगता ऐसा होता है?
हाँ, नहीं लगता तो मुझे भी ऐसी है कि अननेसेसरी हम अच्छी चलते चलते फिर कहीं ना कहीं ठोकर खा जाते हैं।
दस कदम चलने की कोशिश करते हैं, दो कदम चलते हैं, तीन कदम पीछे आ जाते हैं। होता है, लेकिन सुधार है फिर भी।
आप तो Congress के रग रग से वाकिफ़ हैं, बड़े ही बचपन से लेके बड़े ही आप Congress में हुए। क्या Congress के कुछ बड़े नेता ये चाहते हैं कि उनके बच्चे स्थापित हो जाएं, बेटे स्थापित हो जाएं, Congress के अध्यक्ष बन जाएं, और इसलिए वो सारी ये उठापटक करते हैं? मैं किसी बड़े नेता का नाम नहीं लूँगा, लेकिन क्या Congress के बड़े नेता अपने बच्चों को स्थापित करने के चक्कर में Congress का नुकसान कर रहे हैं? सही जवाब चाहता हूं आपसे।
देखिए, जहाँ मैं अपने से शुरू करता हूँ, मैंने कभी इस बात का प्रयास नहीं किया। मेरा कद बड़ा है Madhya Pradesh में, Congress में।
यकीनन।
मैं चाहूँ तो बहुत कुछ हासिल कर सकता हूँ अपने परिवार के लिए। मैंने एक कदम भी कभी नहीं बढ़ाया कि अपनी औलाद के लिए, भाई भतीजों के लिए करूँ।
मैं आपकी बात नहीं कर रहा, लेकिन Congress के
तो मैं मैं आ रहा हूँ उसी पे। अब देखिए, कहीं बुरा भी नहीं है, लेकिन ये बात यदि कोई व्यक्ति Congress का लीडर अपने बेटे या बेटी को आगे बढ़ाना चाहता है, यदि उसमें कैलिबर है, कर गुजरने का मादा है, तो मैं समझता हूँ उसमें बुराई क्या है। एक डॉक्टर का बेटा डॉक्टर बन सकता है, इंजीनियर का बेटा इंजीनियर, एक नेता का बेटा यदि उस परिवेश में पला बड़ा है, बहुत नज़दीक से राजनीति के घटनाक्रम देखे हैं, उठापटक देखी, यदि वो उस कैलिबर का है तो उसे राजनीति में आगे बढ़ाना चाहिए, लेकिन किसी और का हक मार के नहीं कि आप किसी और का उससे ज़्यादा कैलिबर वाला उसका हक मार के आप अपनी औलादों के लिए पद वद लेके बैठ जाओ।
तो क्या आ, Congress में जो दिग्विजय सिंह जी की अगर हम बात करें तो क्या आ, चर्चा है कि क्या इस उम्र में दिग्विजय सिंह जी को Madhya Pradesh की Congress की कमान सौंपी जाएगी? क्योंकि कार्यकर्ताओं में तो आज भी वो सर्व सर्वस्वीकार हैं वो।
नहीं नहीं, देखिए आज भी कम दिग्विजय सिंह के ए, को मानने वाले एक बड़ी फौज है Madhya Pradesh में, और दिग्विजय सिंह जी की कभी भी मंशा नहीं रही कि वो Madhya Pradesh Congress की कमान संभाले। एक गाइडेंस देने वाले के रूप में वो काम कर रहे हैं।
तो ये मंशा तो हो सकती है ना कि बेटा अध्यक्ष बन जाए।
उन्होंने कभी भी नहीं। अब देखिए, मैंने कहा ना, बेटा यदि उसमें कैलिबर है, यदि कार्य शैली अच्छी है, तो आज नहीं कल बनेगा, कल नहीं परसों बनेगा। पर मैंने कहा कि किसी उससे ज़्यादा यदि कैलिबर का कोई व्यक्ति है, उसका हक मार के यदि आप करोगे तो मैं समझता हूँ कि आपकी राजनीति भी बहुत जल्दी ख़त्म हो जाए।
सज्जन भाई, आपने बहुत काम किया सोनकच्छ में, आप मंत्री थे तो सोनकच्छ में विकास का आपने बहुत काम किया और सोनकच्छ क्या पूरे आप देवास ज़िले में आपने काम किया। और क्या इस चुनाव में आपको कभी ऐसी उम्मीद रही होगी, एक बहुत ही नया उम्मीदवार Indore से आया जिसका सोनकच्छ में कुछ भी नहीं था, जो सोनकच्छ अचानक पहुंचा और इतना बड़े अंतर से वो जीत गया, कभी आपने इस चुनाव में कल्पना की या क्या गलती आपसे हुई या चुनाव में क्या गड़बड़ हुई कि इतना इस अप्रत्याशित नतीजा मैं कह रहा हूँ?
देखिए, हम सीधे और सरल तरीके से चुनाव लड़ते हैं। कभी ये आर्थिक आधार पे इस पे उस पे खरीद फरोख्त करके मैंने तो स्नेह जीत के ही चुनाव लड़ा है। और इस बार क्या दिक्कत हुई कि मान लो ढाई लाख वोट है, सवा लाख महिलाएं हैं, सवा लाख पुरुष हैं, अनुपात बराबर है। जो लाडली बहना का जो जादू इन्होंने फेंका, देखिए ग्रामीण क्षेत्र है, गरीब क्षेत्र है, छोटे छोटे किसान हैं वहाँ पे, उनको चुनाव के समय उनकी पत्नी को बारह सौ पचास वो तो मिल गया, किसानों को दो दो हज़ार रुपये
बारह सौ पचास, छः
केंद्र से और दो दो हज़ार
दस हज़ार रुपये मिल रहे थे, छः हज़ार केंद्र से और चार ये।
ये मिल गया। तीसरा, चलते चुनाव के जस्ट पहले ही फसल बीमा की राशि आ गई, फसल की नुकसान की भरपाई की राशि आ गई। एक एक परिवार को पचपन से साठ हज़ार रुपये चुनाव के समय मिला। अब ये उड़ाया गया कि ये यदि बीजेपी हार गई तो तुम्हारा सब पैसा वैसा मिलना बंद हो जाएगा भविष्य में। तो वो एक बड़ा असर रहा। पचपन साठ हज़ार गरीब के घर में चले जाना, ये निश्चित रूप से वोट खरीदे गए हैं। ईमानदारी का चुनाव में नहीं मानता इसे। हार गए, हमने स्वीकार कर लिया, पर बेईमानी से बीजेपी जीती है ना, है ना।
पर आपका जो इतना समर्थन और आपके एक एक घर में आपकी पहचान, एक एक गांव में आपकी पहचान, उसका उसका इम्पैक्ट नहीं पड़ा।
किसी का चूल्हा एक टाइम की जगह दो टाइम का जल जाए, बहुत स्मूथ जीवन हो जाए, बिना मेहनत के इतना पैसा मिल जाए और भविष्य के लिए आशा जगाई गई कि हर बार ये पैसा मिलेगा, तो देखिए कहीं ना कहीं आदमी का मन डोलता है।
आपको मैं बता दूं, जब लोकसभा 2014 में नरेंद्र मोदी आए, उन्होंने मैं हर साल दो करोड़ नौजवानों को नौकरी दूंगा, मेरी सरकार बना दीजिए,
हर घर, हर, हर आदमी को पंद्रह लाख रुपए मिलेंगे, जिसे बाद में अमित शाह ने कहा कि जुमला था।
हर आदमी को पंद्रह लाख मिलेंगे। हाँ, उस बात का Congress परिवार के यंग लड़कों ने भी बीजेपी को वोट दे दिया था उस समय कि नौकरी मिल जाएगी, पंद्रह लाख मिल जाएंगे। तो ये कुछ घटनाएं ऐसी होती हैं जिनसे मानव मन कहीं ना कहीं विचलित होता है। उनने एक बार सज्जन भैया नहीं सही यार, अपना घर तो हाँ, तो सांसद जिताया, पाँच छः बार विधायक जिताया, तो एक बार सज्जन भैया।
चार पांच बार तो जीता ही दिया है।
तो ये भावनाएं काम की वहाँ पे।
अब वहाँ के लोगों से आपका संपर्क,
मैं तो अभी कल भी होके आया, परसों भी होके आया,
क्या कहते हैं वहाँ के लोग?
तो अब बोलेंगे क्या बेचारे, लग जाता है उनके चेहरे से, निश्चित रूप से पछतावा होता है तो कि आप आते थे, आप तो हमेशा हर तीसरे दिन हमको मिल जाते थे, कोई भी काम हो तत्काल एक फ़ोन से अधिकारी को जाता था फ़ोन, एक से हमारा आप सुनते थे और काम होते थे।
कहीं पर कहीं पछतावा होता है उनको, दुख होता है?
मैंने कोई बात नहीं, फिर वक्त बदलेगा, सज्जन वर्मा वहीं के वहीं मिलेगा।
लगता है Congress का वक्त बदलेगा जिस तरह से Congress चल रही।
निश्चित रूप से पूरे देश में देखिए, पूरे देश में अब बदलाव की तरफ लोग मानसिकता बना रहे हैं। राहुल गांधी की मेहनत
नहीं, पर Madhya Pradesh में असर नहीं दिख रहा ना। Madhya Pradesh में उनतीस के उनतीस हार गए, उपचुनाव हार गए।
नहीं, देखिए नहीं, मैं मान लिया वो दौर गुजर गया, वो दौर गुजर गया। अब जो दौर चल रहा है लोकसभा इलेक्शन के रिजल्ट के बाद पूरे देश के परिप्रेक्ष्य में बहुत बदला हुआ वातावरण है। और ये सही है कि नरेंद्र मोदी साहब के चेहरे का नूर उतरा हुआ, कभी भी अब आप देखना पहले और आज में बहुत फ़र्क है। विपक्ष मजबूती के साथ आम जनता के मुद्दे उठा रहा है। जैसे माननीय नरेंद्र मोदी साहब दावा करके गए कि मैं रूस और यूक्रेन का युद्ध रुकाने जा रहा हूँ, मैं समझौता कराऊंगा। जो बयान आया उनका दूसरे दिन रूस ने आज तक के इतिहास में इतना बारूद यूक्रेन पे नहीं होगा, यूक्रेन पे इतना बारूद फेंका दूसरे दिन ही। तीसरी बात, मणिपुर जल रहा है, आपके देश में हजारों बच्चियों के साथ बलात्कार हुआ, हजारों लोग मारे गए। यूस रूस यूक्रेन दिख रहा है, मणिपुर मोदी जी को नहीं दिख रहा है। ये सारी बातें आम जनता भी सोच रही है कि ऐसा क्यों, विश्व गुरु बनने की ललक है, देश संभल नहीं रहा।
सज्जन भाई, आपने Indore के लिए एक बड़ा सौगात दी थी, एलिवेटेड ब्रिज पलासिया में बनने वाला था, और उसके लिए आपने, आपकी जब सरकार थी, पंद्रह महीने की कमलनाथ जी की सरकार थी, जिसमें आप बहुत ही बड़े और कद्दावर मंत्री थे, नंबर टू की पोजीशन पे थे आप मंत्रिमंडल में, तो वो आपने स्वीकृत करवाया था, एजेंसी फाइनल हो गई थी और काम भी शुरू होने वाला था, डीपीआर बन गई थी, बजट आ गया था।
हाँ जी हाँ, हाँ जी।
वर्तमान में मोहन यादव जी मुख्यमंत्री जी ने उसको कैंसिल कर दिया है।
देखिए, मैं चूँकि शहर में रहता हूँ, Indore में, विभाग मेरे पास था जिससे काम होना था, पुल बनना, एलिवेटेड ब्रिज बनना, तो जब मैंने देखा पब्लिक की डिमांड थी उस समय कि यदि यहाँ से यहाँ तक एमआईजी से लेके नौ लखा जीपीओ तक साढ़े छः किलोमीटर का एक एलिवेटेड ब्रिज बन जाए तो इस शहर का यातायात आज देख लो आप, जहाँ दस मिनट में पहुँचना है पचास साठ मिनट में आदमी पहुँच रहा है। तो मैंने तत्काल अपने विभाग में मीटिंग की, तत्काल डीपीआर बनवाई एक महीने में, इंजीनियरों की ड्यूटी लगाई मेरे सामने Indore में, उस समय मैं भी खड़ा रहा और वो पूरी जो भी डीपीआर बनती है, नपती होना, ये होना, राशि दे दी, टेंडर हो गया, एजेंसी फिक्स हो गई। और जब हमने दिया तब उत्तर प्रदेश सरकार का ब्रिज कारपोरेशन को हमने वो आया था, सरकारी एजेंसी।
सरकारी एजेंसी,
अब दो महीने में सरकार चली गई, उसके बाद हमारी,
पर नेता तो सरकारी एजेंसी को देना पसंद नहीं करते, उसमें माल थोड़ी मिलता है।
अब मैं वही उसी बात पॉइंट पे तो आ रहा हूँ कि हमने तो उत्तर प्रदेश के ब्रिज कारपोरेशन को दे दिया कि भाई कोई ब्लेम ना लगे। सरकार चली गई तो बीजेपी वालों ने रोका कि यार यदि ये ब्रिज बन गया तो साढ़े छः किलोमीटर का ब्रिज यदि Indore में बनता है तो सौंदर्य बढ़ता है, यातायात का दबाव बहुत कम होता है, तमाम सारी बातें उन्होंने Congress के नाम पे जाएगा इसलिए इसको रोक दो। इससे पहले एक घटना और हुई है, कमलनाथ जी <clears throat> भूतल परिवहन मंत्री थे, उसके बाद फिर हम्म, शहरी विकास मंत्री बने। दिल्ली कॉलेज में एक कार्यक्रम में आए थे, तो मैंने उनसे कहा था कि ये एम आई जी से लेके ये वाटिका कौन सी स्टेडियम का शिवाजी वाटिका तक पुल की आवश्यकता है।
शिवाजी शिवाजी भट्ट
तो ठीक है, बोले मैं अभी दिल्ली जा रहा हूँ शाम को, एक दो दिन में मैं खबर करता हूँ। दो दिन बाद उन्होंने, मैं समझता हूँ कि 280 करोड़ रुपए स्वीकृत किए। नगर निगम बीजेपी की, प्राधिकरण बीजेपी का, 80 सब बीजेपी का 80 करोड़ पहली किस्त भेज दी उन्होंने।
सांसद विधायक बीजेपी के,
वो काम भी इन्होंने, वो पैसा कहाँ है आज तक पता ही नहीं चल रहा है। इन्होंने काम नहीं किया, अस्सी करोड़ की पहली किस्त भेज दी,
वो दूसरे कामों में ले लिया होगा पैसा।
हाँ वो पता ही नहीं चल रहा है। तो ये भाजपा इस तरह भेदभाव से करते हैं, विकास को भी दलगत राजनीति के नज़रिए से देखते हैं। यदि आज ये साढ़े छः किलोमीटर का ब्रिज बन जाए, यदि मान लो टेक्निकल गलत है वो ब्रिज, तो आपके पास इंजीनियर हैं, ढंग से उसकी टेक्निकल साउंड करके उसकी डिज़ाइन बना लो, क्या दिक्कत है। लेकिन नहीं, दस पुल बनाएंगे। मोहन यादव जी ने कहा हम दस पुल बनाएंगे। इस टेंडर प्रक्रिया कब होगी, कितना समय लगेगा, अब ठेकेदारों से कमीशन भी फिर दस से तो मिलेगा ही, दस ब्रिज बनाओगे, दस ठेकेदार आएंगे तो कमीशन भी एक पार्ट हो सकता है। तो ये सारी कहानियां हैं बड़ी उलझी हुई।
सज्जन भाई, आप Congress में का, आपने Congress का वो स्वर्णिम युग देखा है जब पूरे राज्य में, Madhya Pradesh में नहीं पूरे देश के सभी राज्यों में Congress होती थी, इक्का दुक्का में कोई विपक्ष की सरकार होती थी और इंदिरा गांधी जैसी कद्दावर नेता Congress के पास थी और आपको तो व्यक्तिगत इंदिरा जी का समर्थन प्राप्त था।
हाँ
मुझे याद है कि अर्जुन सिंह जी आपका टिक, टिकट पूरा नहीं कर रहे थे, आपको टिकट नहीं देना चाहते थे और इंदिरा जी ने आपको टिकट फाइनल किया था, पहला टिकट आपका।
बिल्कुल, yes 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 correct, बिल्कुल
जब आप छात्र आते थे तब इंदिरा जी से आपका संपर्क था।
बिल्कुल।
वो Congress और आज की Congress में क्या अंतर पाते हैं, पहला सवाल। और पूरे देश में Congress इतनी कमज़ोर क्यों हो गई? इतने सालों का अनुभव आपका क्या कहता है, क्या कारण रहा कि Congress का जो कमिटेड वोट था, चाहे वो हरिजनों का वोट हो, चाहे वो आदिवासियों का वोट हो, चाहे वो अल्पसंख्यकों का वोट हो और ब्राह्मणों का, ये चार Congress का जो स्तंभ था, ये चारों स्तंभ Congress से क्यों दूर हो गया? दो या तीन सवाल मैंने एक साथ कर लिए हैं आपसे।
देखिए, इंदिरा जी की बात कर लें हम, मैं उस समय यूनिवर्सिटी प्रेसिडेंट बना था। जनता पार्टी का शासन था, भाजपा नहीं, जनता शासन काल।
जनता पार्टी।
सुंदरलाल पटवारी, वीरेंद्र सकलेचा मुख्यमंत्री थे। मैं यूनिवर्सिटी का चुनाव लड़ा था, बहुत दमदारी से लड़ा और जीते थे। Madhya Pradesh में शायद मैं अकेले ही Congress का जीता था उस समय। इंदिरा जी को मैं इनवाइट करने गया था कि मैं शपथ तभी लूँगा तब आप आके दिलाओगे। तो उस समय से मेरे बड़े अच्छे संबंध थे। देखिए, दृढ़ इच्छा शक्ति वाली महिला, ढाई साल में जब इतना इमरजेंसी के बाद बवाल मचा, सरकार गई, इंदिरा जी हार गई, ढाई साल के अंदर फिर से बम्पर मेजोरिटी के साथ नहीं। मैं एक उदाहरण इसमें और देना चाहता हूँ इंदिरा जी का। आज बांग्लादेश में जो अत्याचार हो रहा है, इंदिरा गांधी यदि जीवित होती तो मेरा बार बार बयान आता है कि मेरी नेता यदि जिंदा होती तो बांग्लादेश की औकात नहीं रहती कि किसी के खिलाफ भी
इतने हिंदुओं के मंदिर तोड़ देती है, मार डालती है हिंदुओं को।
दूसरी बात, इंदिरा जी निर्णय बहुत फास्ट लेती थी, बहुत फास्ट। मुख्यमंत्री जरा सी आई गड़बड़, एक मिनट में हटा के दूसरा मुख्यमंत्री।
मतलब अब Congress में फास्ट निर्णय नहीं होती, ये कहना चाहते हैं आप?
नहीं, मैं मैं उसी पे आ रहा हूँ, मैं उसी पे आ रहा हूँ कि निर्णय क्षमता थोड़ी सी इंदिरा जी के जाने के बाद हमारी कमज़ोर हुई। हमारे हाई कमान की निर्णय क्षमता, देखिए होता है, प्रतीक भाई मुझसे ज़्यादा अच्छे कम समय में निर्णय ले सकते हैं, मैं थोड़ी देर से सोचता विचारता ज़्यादा हूँ, तो उसमें देरी होने से भी हमें कई जगह नुकसान हुआ। तो वो हाँ, मेरा सोच ऐसा है कि देखिए निर्णय लो, अच्छा लो बुरा लो, लेकिन निर्णय समय पे ले लो तो उसका परिणाम अच्छे ही मिलते हैं। यदि बुरा निर्णय भी लिया तो हम उसको थोड़े दिन में सुधार सकते हैं। तो वो थोड़ा सा एक हमारा कमजे कमज़ोर पहलू रहा। अब मैं अपने हाई कमान पे प्रश्न चिन्ह लगा दूं ये ठीक नहीं है, लेकिन मैंने इंदिरा जी के साथ भी काम किया और उनके निर्णयों को देखा, निर्णय क्षमता को देखा, क्विक डिसीजन। अब जैसे इमरजेंसी की बात करें, इमरजेंसी लगा दी उनने, लगा दी।
जो मैं जो मैंने जो मैंने कहा जो मैंने कहा कि हरिजन, आदिवासी, मुसलमान और ब्राह्मण ये दूर हो गए,
हाँ, मेरा वही कहना है कि जो हमारा है हम उसे ही ढंग से संभाल लें, जो अपने पास है उसे संभाल लें, फिर विरासत बढ़ाने की सोचने के लिए नई कल्पना करना, नई प्लान करना, जो अपना है उसके लिए मजबूती से खड़ा होना पड़ेगा, निर्णय लेना पड़ेगा।
संभाल नहीं पाए।
और मैं समझता हूँ कि आज भी चाहे अनुसूचित जाति का व्यक्ति हो, जनजाति का हो, आदिवासी या अल्पसंख्यक भाई हो, देखिए आज भी जो परिणाम उत्तर प्रदेश में आए, इन दोनों तबकों ने मिलके वहाँ पे भाजपा को नकारा। वो परिस्थिति अब सब जगह सम, उस <clears throat> परिणाम से उत्तर प्रदेश लोकसभा के पूरे देश में अनुसूचित जाति, जनजाति और अल्पसंख्यक भाई समझ गए कि यदि हम ईमानदारी से उस पार्टी का साथ देंगे जो धर्मनिरपेक्ष और सबके हित की सोचती है, तो हम ये फिर से जो जाति पाति की राजनीति कर रहे हैं, हिंदू मुसलमान कर रहे हैं, मंदिर मस्जिद, इनसे तभी छुटकारा मिल सकता है कि हम फिर से उस पार्टी के नज़दीक आ जाए।
सज्जन वर्मा को अगर प्रदेश अध्यक्ष की जवाबदारी सौंपी जाए तो लेंगे?
नहीं, मैं तो जीतू का साथ दूंगा, क्योंकि मैं मेरा कमिटमेंट है जीतू पटवारी के साथ कि मैं बहुत दमदारी से पूरी मदद करूंगा कि जीतू के हाथ मजबूत हों। जीतू के हाथ मजबूत होंगे तो Congress के हाथ मजबूत होंगे।
बहुत धन्यवाद सज्जन वर्मा साहब। बहुत बेबाकी से सज्जन वर्मा साहब ने बात की। इंदिरा गांधी से लेकर वर्तमान की Congress की समीक्षा निष्पक्ष भाव से उन्होंने की है। अपनी गलतियों को भी स्वीकारा है, अपनी कमियों को भी स्वीकारा है और उनका आक्रामक तेवर बरकरार है। सच कहने से वो डरते नहीं, चाहे बात अपने नेता की हो या दूसरों की हो। निश्चित रूप से वे जीतू पटवारी के साथ हैं और अगर लोग ये कहते हैं कि जीतू पटवारी के वे मार्गदर्शक हैं तो भी गलत नहीं है। देखते रहिए Digiana News, खबरों का सिलसिला जारी है, जारी रहेगा। नमस्कार।